Hello students, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So Maharashtra SET paper 1 के बेस्ट प्रिपरेशन के लिए आज हम आईसीटी का पूरा सिलेबस अगले 60 मिनट्स के अंदर डिटेल में कवर करने वाले हैं। इस वीडियो में आईसीटी के जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो कि बार बार एग्जाम में आते हैं एंड अपकमिंग एग्जामिनेशन में भी ज़रूर पूछे जाते हैं, उन सभी टॉपिक्स को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे ताकि आपके सारे कॉन्सेप्ट्स इजीली क्लियर हो जाएं।
सो, आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि paper 1 preparation पर मेजर फोकस रखिएगा, क्योंकि सेट एग्जामिनेशन में यही वो सेक्शन होता है जिसमें इजीली आप सभी 80 प्लस स्कोर करके अपना सिलेक्शन पक्का कर सकते हो। So paper 1 complete course में Hindi, English एंड मराठी तीनों लैंग्वेजेस में अलग अलग Daily Live Lectures हम आपके लिए लेकर आते हैं, जहां पर पहले दिन आपके सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर करवाए जाएंगे। सेकेंड डे उन्हीं कॉन्सेप्ट से रिलेटेड प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हम आपको प्रैक्टिस करवाएंगे, जिसमें आपको कुछ ट्रिक्स भी बताई जाएगी ताकि इजीली आपके कॉन्सेप्ट्स भी क्लियर हो जाएं एंड आपको क्लियर आइडिया भी हो जाए कि कितना टॉपिक क्लियर आप लोगों को हो गया है। अगर आप लोग Live Lectures मिस करते हो तो आपके लिए रिकॉर्डेड video lectures भी अवेलेबल हैं, Topic-Wise MCQs हैं, नोट्स आपको मिल जाएंगे तीनों लैंग्वेजेस में, जिसको आसानी से अपने मोबाइल फोन में भी आप लोग डाउनलोड करके पढ़ सकते हो। Full Syllabus Mock Test है जिसमें से कि guaranteed as it is questions exam में आते ही हैं। 2000 plus MCQ, MCQ question bank भी यहाँ पर आपको मिल जाएगा, जो कि English एंड Hindi दोनों लैंग्वेजेस में अवेलेबल है। आपको सिर्फ गिवन नंबर्स पर कॉन्टैक्ट करके इसकी पूरी जानकारी लेनी है एंड Daily Live Lectures के लिए आपको Global Online app download करना है। जैसे ही ऐप डाउनलोड करोगे, स्टोर सेक्शन पर सर्च बार में आपको कोर्स का नाम लिखना है। ये course separately Hindi English students के लिए है। यहाँ पर आप कंटेंट पर क्लिक करोगे, इसका ओवरव्यू भी देख लीजिए। डिटेल्ड कोर्सेज अवेलेबल हैं एंड Live Lectures यहाँ पर आप लोगों को मिल जाएंगे। स्टूडेंट्स, ये बेस्ट प्लान है, ये बेस्ट कोर्स है। इसके अलावा आपको कहीं से भी कुछ भी और पढ़ने की जरूरत नहीं रहेगी, इस चीज की भी मैं आपको श्योरिटी देती हूँ। बस गिवन नंबर्स पर कॉन्टैक्ट करके इसकी पूरी जानकारी आप सभी ले लीजिए।
सो, सबसे पहले इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी का ये कंप्लीट सिलेबस है जो कि यूजीसी नेट और सेट एग्जाम दोनों के लिए ही सेम रहता है। सो, सबसे पहले इस सेशन में हम देखते हैं कि आईसीटी यानी कि information and communication technology exactly होता क्या है। सो, देखो ये तीन चीज़ों से मिलकर बना है। पहली है इंफॉर्मेशन यानी कि सूचना, ठीक है। सो, उससे पहले देखो आपको ये पता होना चाहिए कि आईसीटी में हम किसके बारे में बात करते हैं। हम कंप्यूटर्स के बारे में, इंटरनेट के बारे में या फिर जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी चल रही है उन सब के बारे में बात करते हैं। सो मोबाइल, इंटरनेट और इन सब चीज़ों की मदद से आप लोगों को कहीं से भी बैठे हुए इंफॉर्मेशन मिल जाती है, सूचना मिल जाती है, कोई भी सूचना हो। कम्युनिकेशन होता है, अब देखो कंप्यूटर, इंटरनेट ये सब आपको कम्युनिकेट करने में यानी कि संचार यानी कि बातचीत करने में भी तो मदद कर रहे हैं।
आप अपने घर में बैठे अपने किसी दूसरे फ्रेंड को कहीं पर भी मैसेज कर रहे हो, आप मेरी ये क्लास देख रहे हो, आप अपने घर पर बैठे हो, मैं अपने ऑफिस में बैठकर ये वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ, तो ये सब टेक्नोलॉजी की मदद से है। कम्युनिकेशन भी हो रहा है, इंफॉर्मेशन भी शेयरिंग शेयर यहाँ पर हो रही है। सो आईसीटी मतलब इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। इसमें computer, internet, electronic delivery system जैसे कि रेडियो, टेलीविजन, प्रोजेक्टर, ये सारी की सारी चीज़ें आती हैं और ये सब चीज़ें आजकल एजुकेशन में भी बहुत मदद कर रही है। आईसीटी को लेकर के एजुकेशन को अच्छा बनाने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने भी बहुत सारे इनिशिएटिव्स लिए हैं। तो ये सब चीज़ें आज की इस यूनिट में हम कवर करेंगे, ठीक है। सबसे पहले हम कंप्यूटर के बेसिक से शुरू करेंगे। कंप्यूटर में चार कंपोनेंट्स होते हैं, input, output devices, processing device और स्टोरेज डिवाइस। तो आपको पता होगा कि कंप्यूटर में इस तरीके की जो स्क्रीन होती है उसको क्या बोलते हैं, उसको मॉनिटर बोलते हैं, इसको बोलते हैं कीबोर्ड, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर छोटा सा जो एक डिवाइस होता है उसको बोला जाता है माउस, और एक डिवाइस होती है जिसको बोला जाता है सीपीयू। ये मेन कंपोनेंट्स है कंप्यूटर के। अब देखो जो सीपीयू है, सीपीयू को बोला जाता है ब्रेन ऑफ कंप्यूटर। ये एक क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है, सीपीयू का मतलब ब्रेन ऑफ कंप्यूटर, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो दो चीजें हैं, प्रोसेसिंग डिवाइसेस और स्टोरेज डिवाइसेस, ये दोनों ही प्रोसेसिंग और स्टोरेज जो सीपीयू के अंदर ही आता है। सीपीयू को तीन हिस्सों में बांटा गया है, एग्जाम में श्योर क्वेश्चन आएगा। वो तीन हिस्से कौन कौन से हैं? एक है सीयू, एक है एएलयू और तीसरा है मेमोरी, ठीक है। सीयू की फुल फॉर्म क्या होती है? Control unit. एएलयू की फुल फॉर्म एग्जाम में फुल फॉर्म भी बहुत बार पूछी जाती है। एयू की फुल फॉर्म क्या होती है? Arithmetic and logical unit, okay. और उसके बाद मेमोरी तो आपको पता ही है, मेमोरी किस लिए यूज होता है, ये आपको स्टोरेज में मदद करता है। तो ये हिस्से होते हैं सीपीयू के, ठीक है। सो मेन फोर कंपोनेंट्स है जिसमें इनपुट डिवाइसेस क्या करती हैं, डेटा को कंप्यूटर के अंदर एंटर करने में हमें मदद करती हैं, ठीक है। अब जैसे कीबोर्ड है, कीबोर्ड में छोटे छोटे बटन्स होते हैं ना बने हुए, इस तरीके से बटन्स होते हैं। अब इस बटन से अगर मैंने ए प्रेस किया तो ये क्या करेगा, ये डेटा को एंटर करेगा। किसके अंदर? पहले भेजेगा सीपीयू से और सीपीयू डिस्प्ले करवाएगा मॉनिटर से। तो इनपुट डिवाइसेस वो डिवाइसेस होती हैं जिसकी मदद से हम कंप्यूटर के अंदर कोई भी डेटा को एंटर कर सकते हैं। वहीं दूसरी तरफ होते हैं हमारे पास output devices. So output devices वो डिवाइसेस होती हैं वो डिवाइसेस होती हैं जो कि कंप्यूटर के अंदर की चीजें, कंप्यूटर के यानी कि ऐसे बोल सकते हैं कि कंप्यूटर की मेमोरी में जो भी चीजें हैं, कंप्यूटर के सीपीयू में, ब्रेन में जो कुछ भी चीजें हैं, उन सबको हमें डिस्प्ले करवाने में मदद करती हैं। That is output devices. List of input output devices exam में आता है, अगर आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखे हैं तो। आगे हम डिटेल में देखेंगे हर एक डिवाइस के बारे में। तो सबसे पहले इनपुट डिवाइसेस, जैसे कीबोर्ड एक मैंने बताया, कीबोर्ड से कीज बटन्स को प्रेस करेंगे, जो भी टाइप करना है, वर्ड्स टाइप करने हैं वो अंदर जाएंगे और हमें कहाँ दिखेंगे, मॉनिटर में दिखेंगे, जो कंप्यूटर की स्क्रीन होती है उसमें दिखेंगे। तो मॉनिटर क्या हुआ, ये आउटपुट डिवाइस हुआ। देखो इनपुट डिवाइसेस को इस तरीके से भी लिख सकते हैं, I dash P, output device devices को ओ डैश पी, ठीक है। सो कीबोर्ड एक इनपुट डिवाइस है, माउस एक इनपुट डिवाइस है। माउस में कितने बटन्स होते हैं? माउस में तीन बटन्स होते हैं, एक लेफ्ट क्लिक, एक राइट वाला क्लिक और एक स्क्रॉल बार जिसको बीच में हम ऊपर नीचे घुमाते हैं, ठीक है। उसके बाद आता है जॉयस्टिक। सो जॉयस्टिक क्या है? ये गेमिंग के लिए आपको हेल्प करता है। ट्रैक बॉल ये भी गेमिंग के लिए होता है। स्कैनर, स्कैनर क्या करता है, आप लोगों ने देखो जब फॉर्म भरा है यूजीसी नेट का तो उस समय पे आपको बोला जाता है कि आप लोग अपनी पासपोर्ट साइज फोटो को स्कैन करके अपलोड कीजिए, अपने सिग्नेचर को स्कैन करके अपलोड कीजिए। वो क्या होता है, देखो स्कैनर क्या करता है, आपके पास अगर पेपर के फॉर्मेट में कोई चीज है, कागज के ऊपर कोई चीज है, उसको कंप्यूटर के अंदर अगर एंटर करना है, कंप्यूटर के अंदर एक फोटो के रूप में डालना है, तो उसके लिए स्कैनर को यूज किया जाता है। अभी तो हम क्या करते हैं, अभी तो पेपर की फोटो खींचते हैं और अपने कंप्यूटर में या लैपटॉप में ट्रांसफर कर देते हैं, लेकिन जब तक मोबाइल और ये सब चीजें नहीं होती थी तब तक स्कैनर यूज किया जाता था। अभी भी काफी जगह स्कैनर ही यूज किया जाता है, ठीक है। तो स्कैनर को आगे और डिटेल में डिस्कस करेंगे, इसको मैं आपको प्रिंटर के साथ रिलेट करके बताऊंगी, ठीक है। Touch screen, web camera, web cam क्या करता है, जो भी आपके कंप्यूटर के बाहर चल रहा है, आसपास चल रहा है, उस सबको कंप्यूटर के अंदर डालने में मदद करता है। माइक्रोफोन क्या करता है, आवाज अंदर एंटर करने में मदद करता है। तो ये सब होती हैं इनपुट डिवाइसेस। नेक्स्ट आ जाता है आउटपुट डिवाइसेस। तो आउटपुट डिवाइसेस वो डिवाइसेस होती हैं जो कि कंप्यूटर के मेमोरी में या सीपीयू में जो भी चीजें हैं उनको हमें डिस्प्ले करवाने में मदद करती हैं। आउटपुट डिवाइसेस को डिस्प्ले डिवाइसेस के नाम से भी जाना जाता है, ओके।
जैसे कि मॉनिटर है आपके कंप्यूटर के अंदर, जो भी गाने हैं, जो भी मूवीज है, जो भी वीडियोस हैं, उसको डिस्प्ले कौन करवाता है? मॉनिटर करवाता है। आपने कीबोर्ड से कोई बटन प्रेस किया, उसको डिस्प्ले कौन करवाता है? मॉनिटर करवाता है, ठीक है। इसके अलावा जैसे हमने स्कैनर देखा था, स्कैनर ने किसी भी चीज को स्कैन किया, वो फोटो बन गई, वो कहाँ पर आई? मॉनिटर में दिखेगी आपको, है ना। दूसरा है प्रिंटर, हेडफोन। हेडफोन आवाज हमें बाहर निकाल कर देते हैं ना, जो मोबाइल के अंदर या कंप्यूटर के अंदर सॉन्ग है वो आवाज बाहर निकालने में मदद करते हैं। स्क्रीन प्रोजेक्टर, कंप्यूटर के अंदर जो कुछ भी चीजें हैं उसको अगर बड़ी स्क्रीन में देखना है, इसको अटैच करके व्हाइट वॉल पर बहुत बड़े से देखा जा सकता है। GPS location, plotter, video card, speakers और साउंड कार्ड। अब देखो यहाँ पर पहले हम बात करते हैं प्रिंटर और प्लॉटर के बारे में। प्रिंटर तो आपको पता ही है। अब आप सबका यूजीसी नेट का एडमिट कार्ड आया है, एडमिट कार्ड आने वाला है मतलब। इस एडमिट कार्ड को डाउनलोड करोगे अपने मोबाइल में, उसके बाद एग्जाम के लिए तो इसको प्रिंट करके आपको ले जाना है, है ना। तो प्रिंट करने के लिए प्रिंटर यूज होता है कि आपके मोबाइल या कंप्यूटर के अंदर जो भी फॉर्मेट है, जो इमेज के फॉर्मेट में या अंदर चीजें होती है, उसको पेपर पे लेकर आने के लिए प्रिंटर काम आता है। वहीं अगर प्लॉटर की बात करें, ये भी ऐसे ही काम करता है, लेकिन जो बड़े-बड़े बैनर्स होते हैं ना, बड़े-बड़े पोस्टर्स होते हैं, उसको प्रिंट करने के लिए प्लॉटर का यूज किया जाता है। सो, हम जैसे कि बात कर रहे थे स्कैनर और प्रिंटर के बारे में, तो स्कैनर क्या करता है, आपके पास पेज है, कोई फोटो है, ठीक है, पेपर के फॉर्मेट में है, इसको ऐसे लिखते हैं आपको इजी समझाने के लिए, पेपर के फॉर्मेट में कोई भी चीज है उसको डिजिटल फॉर्मेट में कन्वर्ट करने के लिए स्कैनर का यूज किया जाता है, ठीक है, ये होता है। अगर इसको हम आईसीटी की भाषा में बोलें तो स्कैनर क्या करता है, स्कैनर हार्ड कॉपी को सॉफ्ट कॉपी में कन्वर्ट करने में आपको मदद करता है। दूसरी तरफ आ जाता है प्रिंटर, ठीक है। सो ये क्या करता है, जो भी आपके कंप्यूटर के अंदर डिजिटल फॉर्मेट में है, चाहे कोई फोटो है, चाहे कोई भी डॉक्यूमेंट है, जब उस डॉक्यूमेंट को आपने पेपर पर लेकर आना है, एक पेज के फॉर्मेट में आपको वो अपने हाथ में चाहिए, तो उसके लिए यूज होता है प्रिंटर, ठीक है। तो इस, ये क्या बोलते हैं इसको आईसीटी के फॉर्म में, soft copy to hard copy, ठीक है, ये होता है। तो इस चीज को याद रख लीजिए, सॉफ्ट कॉपी और हार्ड कॉपी मैं बता देती हूँ। सॉफ्ट कॉपी वो होती है जिसको हम लोग टच नहीं कर सकते, जो कि एक डिजिटल फॉर्मेट में होती है। किसी भी मोबाइल में आपके पास कोई फोटो है, ठीक है, मोबाइल में आप लोगों के पास डॉक्यूमेंट है, ये होता है सॉफ्ट कॉपी जिसको वी कैन नॉट टच. दूसरी तरफ आता है हार्ड कॉपी, वो वो चीजें होती है जिसको हम लोग टच कर सकते हैं, ठीक है। अब आपके मोबाइल में आपने अपनी कोई फोटो खींची, उसके बाद आपने क्या किया, उस फोटो को प्रिंट करवा के बड़ी फ्रेम करवा के लगा दिया। तो पहले जब तक वो मोबाइल में थी, वो डिजिटल फॉर्मेट में थी, तो वो सॉफ्ट कॉपी थी।
जब उसको बड़ी फोटो बना दिया तो वो क्या हो गई, हार्ड कॉपी बन गई। ठीक है, सो ये होता है difference between hard copy and soft copy. So यहाँ से I hope hardware, software, hard copy, soft copy. Next आ जाता है कीबोर्ड। कीबोर्ड क्या है, एक इनपुट डिवाइस है। अगर हम लोग बात करें स्टैंडर्ड कीबोर्ड की, अब गिनने मत लग जाना अपने घर के कीबोर्ड में, अपने घर में जो भी है उसमें गिनने मत लग जाना। सब कीबोर्ड में वैसे तो अलग अलग कीज होती हैं, कई कीबोर्ड में ये वाला पार्ट होता ही नहीं है, ये वाला पूरा पार्ट होता ही नहीं है, नंबर सिर्फ यहीं से यूज करने होते हैं। ठीक है, तो जो स्टैंडर्ड कीबोर्ड होता है उसमें 104 बटन होते हैं। सो एग्जाम में कभी भी पूछा जाए अपने घर के कंप्यूटर के बटन्स नहीं लिखने हैं, स्टैंडर्ड के लिखने हैं, वो 104 है। सो इनको अलग अलग हिस्सों में बांटा गया है। ठीक है, अलग अलग हिस्सों में बांटा गया है, जिसमें कि पहले आ जाती हैं फंक्शन कीज। सबसे ऊपर देखोगे छोटा छोटा सा लिखा होगा जहां पर बटन्स है F1 से लेकर F12 तक फंक्शन कीज। इनके अपने कुछ फंक्शंस होते हैं, जैसे अगर आप लोगों को मैं बताऊं, अगर आप लोग F6 प्रेस करते हो तो आपका कंप्यूटर या लैपटॉप म्यूट हो जाता है। ठीक है, F7 प्रेस करते हो तो वॉल्यूम कम हो जाएगा, F8 प्रेस करोगे तो वॉल्यूम बढ़ जाएगा। ये फंक्शन है, इनके ऑटोमेटिकली फंक्शन होते हैं पहले से सेट किए हुए। ठीक है, बस इनको दबाना है और काम हो जाएगा। एस्केप बटन होता है किसी जगह से बाहर निकलना, जैसे ये पीपीटी है, अभी मैं इसमें एस्केप बटन दबाऊंगी, कॉर्नर वाला छोटा सा बटन दबाऊंगी तो ये एग्जिट हो जाएगा यहाँ से। ठीक है, इसके बाद आते हैं अल्फाबेट कीज, ए से जेड तक अल्फाबेट होते हैं। ठीक है, उसके बाद आते हैं नंबर कीज, 0 से 9 तक नंबर कीज होते हैं। उसके बाद आते हैं एरो कीज, ये जो चार एरो होते हैं ऊपर नीचे लेफ्ट और राइट। ठीक है, इसके बाद आता है एक स्पेस बार होता है। ठीक है, एक स्पेस बार होता है, दो एंटर बटन होते हैं, एक एंटर बटन ये वाला होता है और एक एंटर बटन यहाँ पर होता है। ठीक है, अगर यहाँ पर ना हो तो एंटर होता है फिर भी इधर। ठीक है, उसके बाद होता है हमारे पास डिलीट बटन होता है। ठीक है, बैक स्पेस का बटन होता है। ये सब कैटेगरीज होती हैं। ये जो स्पेशल स्पेशल कीज होती है ना, जैसे कि less than, greater than, comma, ये परसेंटेज, ये सब स्पेशल कीज हैं। कंट्रोल कीज कौन सी है? एक तो सी टी आर एल लिखा होता है, वो कंट्रोल ही होता है, इसका मतलब सी टी आर एल बटन ये कंट्रोल की के अंदर आता है। उसके बाद हमारे पास ऑल्ट, ए एल टी ऑल्ट लिखा होता है। ठीक है, उसके बाद कैप्स लॉक आ जाता है। ये सब क्या है? ये सब कंट्रोल बटन है। अब एक और होमवर्क क्वेश्चन दे रही हूँ, रिवीजन के लिए है, हंड्रेड परसेंट किसी ना किसी शिफ्ट में ये क्वेश्चन आएगा। वो ये है कि बताइए मुझे कैप्स लॉक जो होता है वो किसके लिए यूज होता है, क्या बेनिफिट है इसका, एक लाइन में फटाफट बता दीजिए। ठीक है, इसके बाद आगे बढ़ते हैं, वो है प्रिंटर्स। सो प्रिंटर मैंने आपको बताया, प्रिंटर के प्रकार एग्जाम में जरूर पूछे जाते हैं, खास करके यूजीसी नेट एग्जाम में तो जरूर ही आते हैं प्रिंटर के प्रकार।
सो इस टेबल को ध्यान से देख लीजिए। तो प्रिंटर्स को दो हिस्सों में बांटा गया है, पहला है इम्पैक्ट, दूसरा है नॉन इम्पैक्ट। इम्पैक्ट प्रिंटर्स वो होते हैं जो कि डायरेक्टली प्रिंटर का हेड, इसको ऐसे लिखते हैं, head of printer directly touch करता है अगर पेपर के साथ, तो उसको इम्पैक्ट प्रिंटर बोला जाता है। नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर होते हैं जो कि हेड पेपर को टच नहीं करता, ये दूर से ही वर्ड्स के लिए स्प्रे कर देता है। ठीक है, एग्जाम में देखो जो क्वेश्चन आया था वो ये आया था कि चेन प्रिंटर कौन से प्रकार का प्रिंटर है, तो आपके पास अगर ऑप्शन है लाइन प्रिंटर तो भी ठीक है, या फिर ऑप्शन हो सकता है इम्पैक्ट प्रिंटर, तो आपको ऐसे याद रखना है। ठीक है, सो इम्पैक्ट प्रिंटर को दो हिस्सों में बांटा गया है, कैरेक्टर और लाइन। कैरेक्टर प्रिंटर क्या करता है, कैरेक्टर बाय कैरेक्टर चीजों को प्रिंट करता है, जैसे ए बी सी, ऐसे कैरेक्टर बाय कैरेक्टर करेगा, एक एक शब्द को करेगा प्रिंट। लाइन प्रिंटर क्या करता है, पूरी लाइन को इस तरीके से पूरे में ऐसे प्रिंट करता चलेगा। ठीक है, कैरेक्टर प्रिंटर, डॉट मैट्रिक्स और डेजी व्हील प्रिंटर, इसमें हिंदी इंग्लिश मीडियम वालों का कोई अलग चीज नहीं है, तो आप लोग थोड़ा सा पेशेंस रख के इसको याद रख लीजिएगा। ठीक है, हिंदी वालों के लिए भी चीजें सेम ही हैं। कैरेक्टर प्रिंटर होता है डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर और डेजी व्हील प्रिंटर। ठीक है, तो इसी तरीके से ये भी पूछा जाता है, जैसे लाइन प्रिंटर, इसके तीन प्रकार होते हैं, ड्रम प्रिंटर, चेन प्रिंटर और बैंड प्रिंटर। ठीक है, ज्यादातर इसमें जो क्वेश्चंस आते हैं वो ड्रम और चेन प्रिंटर में से पूछे जाते हैं। ठीक है, सो आपको पता होनी चाहिए ये चीजें। नेक्स्ट आ जाता है नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर, इसमें है इंकजेट, लेजर और थर्मल, ये तीन प्रकार। बस आपको डिटेल में नहीं जाना कि किसकी क्या वर्किंग है, किसने किसको कब बनाया, आ, क्या क्या इसका प्रोसेस है, कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं है, सिर्फ ये नाम याद रख लीजिएगा कि चेन प्रिंटर किस कैटेगरी में आता है, ये आता है इम्पैक्ट प्रिंटर में, लेजर प्रिंटर आता है नॉन इम्पैक्ट में। इसको याद रखने का एक तरीका मैं बताती हूँ। देखो नॉन इम्पैक्ट से शुरू करते हैं क्योंकि इसमें कम नंबर, कम टाइप्स प्रिंटर होते हैं। थर्मल बहुत कम यूज होता है ना, ये टर्म बहुत कम एग्जाम में पूछी जाती है। अब देखो मैंने बताया नॉन इम्पैक्ट जो कि जिसमें कि प्रिंटर का हेड पेपर को टच नहीं करता है, है ना। तो जहां पर पेपर ये है, हेड टच नहीं कर रहा, तो वो इंक कैसे करेगा, वो प्रिंट कैसे करेगा, तो वो स्प्रे मारेगा, वो लेजर यहाँ पर देगा। ठीक है, दूर से ही वो लेजर लाइट से वर्ड्स को प्रिंट करेगा। वहीं पर इंकजेट क्या करेगा, ये इंक की स्प्रे करता है और दूर से वर्ड्स को वहां पर प्रिंट करता है। तो ये हो गए नॉन इम्पैक्ट, इंक फेंक कर वहां पर प्रिंट हो रहा है, दूसरे में लेजर के थ्रू प्रिंट हो रहा है, बाकी के जितने आएंगे वो इम्पैक्ट में आ जाएंगे। याद हो गया, क्लियर है तो मुझे कमेंट जरूर करके बताइएगा। अभी भी समझ नहीं आया और प्रिंटर पर आप चाहते हो कि डिटेल में एक वीडियो लेकर आऊं या फिर कंप्लीट इनपुट और आउटपुट डिवाइसेस पर एक डिटेल्ड वीडियो लेकर आऊं, तो मुझे कमेंट करके बताइएगा, मैं ज़रूर आपकी रिक्वेस्ट को पूरा करूंगी। अगला है which of the following groups are only input devices. So देखो ये एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, इसमें पूछा है कि किस में सिर्फ और सिर्फ इनपुट डिवाइसेस ही हैं। तो किस में है? माउस इनपुट है, कीबोर्ड इनपुट है, मॉनिटर आ गया आउटपुट, जॉयस्टिक भी इनपुट है, तो ये वाला ऑप्शन तो गलत हो गया। उसके बाद mouse input, keyboard input, scanner input, joystick input और लाइट पेन भी इनपुट है, तो ये सही आंसर है। अगला भी देख लेते हैं, इनपुट है, ये भी इनपुट है, प्रिंटर आउटपुट है और यहाँ पर भी प्रिंटर है, मॉनिटर है, जो दोनों आउटपुट डिवाइसेस हैं। सो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर टू। ठीक है, ये रहा। अब आते हैं ब्रेन ऑफ कंप्यूटर पर, जो कि होता है सीपीयू। तो सीपीयू का फुल फॉर्म पहले आपको पता होना चाहिए, इसकी फुल फॉर्म है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। ठीक है, ये एक ऐसी यूनिट है जो कि कंप्यूटर का सारा कुछ प्रोसेस करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। कंप्यूटर में मॉनिटर में हमें सब कुछ दिखता है, लेकिन अब जैसे मैं बोल रही हूँ, मेरा मुंह काम कर रहा है, मैं लिख रही हूँ, मेरे हाथ काम कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन इन सबको इंस्ट्रक्शंस कौन दे रहा है? मेरा ब्रेन दे रहा है। मैं बोल चाहे मुंह से रही हूँ, लिख चाहे अपने हाथों से रही हूँ, लेकिन ये जो कुछ मैं बोल रही हूँ, जो कुछ मैं लिख रही हूँ, वो चीजें कहाँ स्टोर है? मेमोरी में, यानी कि मेरे ब्रेन में। तो वैसे ही कंप्यूटर के केस में होता है, आप चाहे कीबोर्ड से कीज को प्रेस कर रहे हो, प्रिंटर से पेपर को प्रिंट करवा रहे हो, गाना चला रहे हो, वीडियो चला रहे हो जिसको आप मॉनिटर की स्क्रीन पर देख सकते हो, लेकिन ये सब चीजें कहाँ पे, इनको प्रोसेस कौन कर रहा है? ब्रेन कर रहा है, जिसको सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट बोला जाता है। क्लियर है? अपने दिमाग के साथ रिलेट करके देखिए, जैसे मैंने एग्जाम्पल दिया। उसके बाद CPU itself has three components, ALU, memory unit और कंट्रोल यूनिट, जिसको सीयू बोलते हैं। एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, बहुत बच्चों को आईसीटी टफ लगता है, लेकिन मुझे श्योरिटी है कि इतने इंटरेस्टिंग वे में अगर पढ़ोगे तो कभी नहीं भूलोगे। फटाफट से इसको चाहो तो एग्जाम से एक दिन पहले भी ये वीडियो देख लेना, ताकि एक बार क्विक रिवीजन आपकी हो जाए। ठीक है, जितने भी अर्थमेटिक का मतलब, अर्थमेटिक आपने सुना होगा मैथ में, है ना, तो जितनी भी कैलकुलेशन से रिलेटेड चीजें होती है ना, वो सारी एएलयू वाला डिपार्टमेंट देखता है। किसी चीज को कंट्रोल करना कंप्यूटर के साथ, कितनी चीजें, कीबोर्ड है, माउस है, सीपीयू है, स्पीकर्स लगा रखे हैं, इतनी सारी चीजें हैं, इन सबको कंट्रोल करना, इनके काम को कंट्रोल करना किसका डिपार्टमेंट है? कंट्रोल यूनिट का डिपार्टमेंट है। मेमोरी यूनिट स्टोरेज के लिए यूज होता है। मेमोरी यूनिट अपने आप में एक बहुत बड़ा टॉपिक है, सो, इसमें से भी श्योर क्वेश्चन आता है, अच्छे से पढ़ लीजिएगा अभी। When the data and instructions are entered in the computer, Where they are stored. In fact, inside the computer there are different storage areas where it keeps data or information permanently or temporarily while working, जिसको कि मेमोरी ऑफ कंप्यूटर बोला जाता है। अब जितनी भी इंस्ट्रक्शंस है, मैं अपने कंप्यूटर को बोल रही हूँ एक पेपर को प्रिंट करवाने के लिए। सो, ये जो पेपर प्रिंट होगा इसको इंस्ट्रक्शंस तो हमने दे दी, लेकिन इसकी जो प्रोसेसिंग है इसको कौन कर रहा है? इसको सिर्फ सीपीयू ही कर रहा है। आप लोगों ने मुझसे कोई क्वेश्चन पूछ लिया, मैं मुंह से बोल रही हूँ उसका आंसर, लेकिन मुझे इंस्ट्रक्शंस, मेरी जो दिमाग में प्रोसेसिंग है, मेरे को जो चीजें याद है उसको रिकॉल करने में कौन मदद कर रहा है? मेरा दिमाग। वही चीज है सीपीयू, मेमोरी, ठीक है। द मेमोरी ऑफ कंप्यूटर, उसको दो हिस्सों में बांटा गया है, प्राइमरी यानी कि प्राथमिक मेमोरी और सेकेंडरी माध्यमिक मेमोरी। अब देखो इसको एक एग्जाम्पल के साथ बताती हूँ। आप सबके पास मोबाइल फोन है, छोटा बड़ा एंड्रॉयड कोई भी फोन है, मोबाइल फोन तो सबके पास है, है ना। अब क्या हो रहा है, इस मोबाइल फोन को जब आप खरीदते हो तो उसमें पहले से कुछ मेमोरी स्पेस होता है ना, मेमोरी स्पेस होता है। आप पूछते हो कितने जीबी की रैम है जी, बताओ हमारे फोन में कितने जीबी की रैम है, ये पूछते हो। तो ये जो मेमोरी होती है जो कि इंटरनल होती है, पहले से होती है, तो उसको बोला जाता है प्राइमरी मेमोरी, ठीक है। और अब तो नहीं, लेकिन पहले क्या होता था, मोबाइल में मोबाइल में क्या यूज करते थे सब लोग, मेमोरी कार्ड यूज करते थे। कोई दो जीबी का, कोई चार जीबी का, कोई छह जीबी का, एक छोटा सा कार्ड डालते थे ना मेमोरी के लिए। तो उसको ऐड करना या नहीं करना वो आपकी अपनी चॉइस होती थी पहले भी और अब भी। तो मेमोरी कार्ड क्या है, ये है एक सेकेंडरी मेमोरी, सेकंड नंबर पर आती है, जिसको ऐड करना या नहीं करना आपकी चॉइस होती है। लेकिन प्राइमरी मेमोरी पहले से होती है, इंटरनल मेमोरी होती है, ठीक है। सो, इस पे जाने से पहले आपको ये बता देती हूँ, देखो दो प्रकार की मेमोरी है, प्राइमरी मेमोरी और सेकेंडरी मेमोरी, इंटरनल मेमोरी और एक्स्ट्रा जो ऐड करते हैं एक्सटर्नल मेमोरी। अब यहाँ पर क्वेश्चन आता है कि रैम और रोम जो है वो प्राइमरी मेमोरी है या फिर सेकेंडरी मेमोरी है। तो आपको पता होना चाहिए, इस तरीके से इसको डिवाइड किया गया है, ठीक है। आपको पता होना चाहिए कि रैम और रोम प्राइमरी मेमोरी होती है, ठीक है। रैम के दो प्रकार हैं, एस रैम और डी रैम। एस, देखो रैम की फुल फॉर्म क्या होती है, रैंडम एक्सेस मेमोरी।
ठीक है, रोम की फुल फॉर्म क्या होती है? रीड ओनली मेमोरी। ये याद रख लीजिए, English Hindi दोनों के लिए सेम चीजें हैं। एस रैम में एस का मतलब क्या होता है? स्टैटिक, और डी रैम में डी का मतलब होता है डायनामिक। ठीक है, पी रोम, रोम मतलब रीड ओनली मेमोरी, पी का मतलब प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी। उसके बाद आ गया ई पी रोम, पी तो प्रोग्रामेबल ही रहेगा, ई का मतलब आ जाएगा इरेजेबल पी रोम। ठीक है, पी रोम मतलब प्रोग्रामेबल रोम, ई पी रोम मतलब erasable programmable read only memory. उसके बाद है ई ई पी रोम, वो हो जाता है electrical electrically erasable programmable read only memory. तो ये वन, टू एंड थ्री, ये तीन प्रकार हैं रोम के। फुल फॉर्म जरूर याद रखिए, एस मतलब स्टैटिक, डी मतलब डायनामिक। एग्जाम में जरूर जरूर क्वेश्चन आएगा ही। ओके, सेकेंडरी मेमोरी में तीन प्रकार है, मैग्नेटिक स्टोरेज, ऑप्टिकल स्टोरेज और फ्लैश स्टोरेज। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखो, सबसे पहले हम ऑप्टिकल स्टोरेज की बात करते हैं। अब यहाँ पर इसमें आता है दो चीजें, सीडी, ठीक है, ऑप्टिकल में दो चीजें आती हैं, सीडी एंड डीवीडी। अब मैंने दे दिया फिर एक और होमवर्क क्वेश्चन। ये आप लोग अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखोगे ना, कम से कम आठ से दस बार यही क्वेश्चन आया है कि सीडी और डीवीडी की फुल फॉर्म क्या होती है। ये आपने मुझे बताना है, मैं नहीं बता रही हूँ। ठीक है, एग्जाम क्वालिफाई करना चाहते हो तो जरूर इसका आंसर चेक करके मुझे कमेंट करके बताइए, ताकि आप दूसरे बच्चों की भी मदद कर सको। सो सीडी और डीवीडी, उसके बाद HDD hard disk drive, HDD hard disk drive, okay, floppy disk और मैग्नेटिक टेप। जो वो टेप्स होती थी ना, पहले गाने सुना करते थे ऐसे, वो रेडियो की, रेडियो नहीं, वो ऐसे टेप होती थी काले रंग की, उसमें एक तार सी होती थी, है ना, अंदर तार नहीं, एक वो पतली सी थिन सी एक स्केल सी बनी होती थी, वो मैग्नेटिक टेप होती है। पेन ड्राइव और मेमोरी कार्ड तो आपको पता ही है, ये फ्लैश स्टोरेज होते हैं। अब यहाँ पर मेमोरी के स्टोरेज, मेमोरी के लेवल की बात करें तो देखो, मेन मेमोरी जिसका नाम ही मेन है तो वो प्राइवेट होगी, सॉरी प्राइमरी होगी, है ना। उसके बाद आती है ऑक्सिलरी मेमोरी, मैग्नेटिक डिस्क और मैग्नेटिक टेप, कैशे मेमोरी और रजिस्टर मेमोरी। इस तरीके से याद रख लीजिए। सबसे जीरो लेवल पर होते हैं सीपीयू रजिस्टर, जिसको रजिस्टर मेमोरी बोलते हैं। फिर आते हैं लेवल वन पर कैशे मेमोरी, जिसको एस रैम बोलते हैं।
लेवल टू पर आता है डी रैम, उसके बाद लेवल थ्री पर आता है मैग्नेटिक डिस्क, डिस्क स्टोरेज, और लेवल फोर आपके सामने है ऑप्टिकल डिस्क और मैग्नेटिक टेप्स। इसमें कोई सीक्वेंस, इसमें सीक्वेंस बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना, कोई ट्रिक नहीं है, बस एक दो बार पढ़ लीजिए, याद हो जाएगी चीजें, ठीक है। पी वाई क्यू देख लीजिए, जरूर इसमें से क्वेश्चन आते हैं। अब देखिए यहाँ पर है read only memories volatile memory, random access memories volatile memory. So correct answer है कौन सी स्टेटमेंट, अच्छा ये भी है सेकेंडरी मेमोरीज वॉलेटाइल मेमोरी, कौन सी स्टेटमेंट ट्रू है, तो यहाँ पर सिर्फ क्यू ही ट्रू है, ये वाली ट्रू है सिर्फ। कैसे ट्रू है देखो मैं आपको बताती हूँ, इसमें डिफरेंस ये भी बताती हूँ कि वॉलेटाइल और नॉन वॉलेटाइल क्या होता है। सबसे पहले रोम की बात करते हैं, स्टेटमेंट नंबर पी जो है, रोम होता है आपके पास नॉन वॉलेटाइल मेमोरी, ठीक है। उसके बाद रैम होता है वॉलेटाइल मेमोरी, ठीक है। इसके बाद सेकेंडरी मेमोरी, सेकेंडरी मेमोरी हमने अभी पढ़ा, सेकेंडरी मेमोरी क्या है ना, ये वॉलेटाइल है, क्या है, ये भी आपके पास नॉन वॉलेटाइल ही होता है। अब देखो नॉन वॉलेटाइल को याद रखने का तरीका बताती हूँ। नॉन इरेजेबल, इरेजेबल का मतलब होता है जिसको नॉन इरेजेबल होता है जिसको मिटा नहीं सकते हैं हम, that is called non erasable. अब रैम है वॉलेटाइल, यानी कि इसको हम क्या कर सकते हैं, ये कंप्यूटर से मिटा सकते हैं। एक बहुत ही अच्छी एग्जाम्पल के साथ ये चीजें मैं आपको बताती हूँ, ठीक है। सो देखो आप लोगों ने अपने मोबाइल फोन में क्या किया है, एक आपने क्रोम भी ओपन किया है, एक आप लोग यूट्यूब पे मेरी वीडियो देख रहे हो, ठीक है, साथ में आप लोगों ने क्रोम पे कुछ पढ़ भी रहे हो, ठीक है। आप लोगों ने थोड़ी देर पहले इंस्टाग्राम भी चलाया था, आपने फेसबुक भी चलाया था, आपने ग्लोबल ऑनलाइन ऐप को भी ओपन किया था। तो ये क्या हो गया, ये सारी चीजें जब ओपन होती है आपको पता है ना करंट टैब्स में उसको सबको हम देख सकते हैं, ये तो पता ही होगा, अपने मोबाइल में हमको सब दिख जाता है कि इससे पहले हमने क्या-क्या चीजें ओपन की हैं। अब एक बार आप इस सब चीजों को ओपन करने के बाद अपने मोबाइल को जब स्विच ऑफ करते हो तो क्या होता है, वो सारे टैब्स गायब हो जाते हैं, बिल्कुल जीरो टैब पे आपका फोन रहता है। तो ये सारी मेमोरी, इस तरीके की मेमोरी जब हम एक बार अपने मोबाइल को या अपने कंप्यूटर को या अपने डिवाइस को, एक बार जब हम अपने डिवाइस को ऑफ कर देते हैं तो जो मेमोरी इरेज हो जाती है उस मेमोरी को वॉलेटाइल मेमोरी बोला जाता है। ओके, क्लियर है? उस मेमोरी को वॉलेटाइल मेमोरी बोला जाता है। नॉन वॉलेटाइल मेमोरी क्या होती है? एक ऐसी मेमोरी जिसको आप चाहे अपना मोबाइल, अब देखो आप लोगों ने मोबाइल को स्विच ऑफ किया, आपका फेसबुक ये जो कुछ भी टैब्स थे ये रिसेंट टैब्स में से हट गए क्योंकि ये वॉलेटाइल है। लेकिन आपके फेसबुक के अंदर का डेटा, आपकी लॉगिन डिटेल्स, आपके यूट्यूब का डेटा या आप यूट्यूब पे जो हिस्ट्री देख रहे थे वो सब डिलीट होगा? नहीं होगा। तो ये क्या है? ये नॉन वॉलेटाइल मेमोरी है। इसको देख लीजिए। A storage device is said to be volatile only if it maintains its data while the device is switched off. ठीक है, सो रैम क्या है? वॉलेटाइल है। ओके, नेक्स्ट है a combination of eight bits is called a byte. इसमें डिटेल में नहीं जाना, इसको ऐसे याद रख लो। आठ छोटे छोटे बिट्स को मिला करके एक बाइट बनता है। ठीक है, अब ये सारी स्टोरेज यूनिट्स हैं जिसको आप ये देख सकते हो। इसमें एक मिसिंग है, वो है बिट। सबसे छोटी मेमोरी यूनिट बिट, फिर बाइट, फिर किलोबाइट जिसको आप केबी बोलते हो, केबी के नाम से जानते हो, एमबी, जीबी। आप बोलते हो ना मुझे मोबाइल में इतने जीबी डेटा रोज मिलता है, दो जीबी, पाँच जीबी, तो ये क्या है? ये गीगाबाइट है। एक गाना डाउनलोड कर रहे हो कितने एमबी का है? दो एमबी, पाँच एमबी, तो वो मेगाबाइट होता है। उसके बाद terabyte TB, petabyte PB, exabyte EB, zettabyte ZB, yottabyte YB। ठीक है, सो ऐसे आप हर एक चीज को याद रख सकते हो। अब इसको याद रखने का एक और चीज है, देखो 1024 बाइट्स को मिलाकर, इस टेबल को भी देखते रहिएगा, ये जो ब्लैक स्क्रीन पर है, एक बिट सॉरी आठ बिट्स को मिला करके एट बाइट बनता है। ठीक है, 1024 बाइट्स को मिला करके एक किलो बाइट बनता है। सबसे छोटा बिट था, छोटे छोटे आठ बिट्स को मिला के एक बाइट बना, और दस सौ चौबीस, एक हजार चौबीस बाइट्स को मिला करके किलो बाइट बना। इसके बाद 1024 किलो बाइट्स को मिलाएंगे तो क्या बन जाएगा? एक मेगाबाइट बन जाएगा। छोटे छोटे किलो बाइट्स को मिला करके मेगाबाइट बनेगा। 1024 मेगाबाइट को मिलाएंगे तो एक जीबी बनेगा। 1024 जीबी को मिलाएंगे तो एक टीबी बनेगा। तो इस तरीके से मेमोरी यूनिट्स होती हैं, इसको बिट्स और बाइट्स में स्टोर किया जाता है।
One G B is equal to what? G B से छोटा क्या होता है? होमवर्क के लिए मैंने दे दिया क्वेश्चन, बताइए, अभी बताया मैंने, ठीक है। One G B is equals to what, ऐसे आंसर में नहीं लिखना है कि option number three, option number four, समझ में नहीं आता कि आप कौन से क्वेश्चन का आंसर दे रहे हो, ठीक है। तो इसको आप ऐसे लिखिए one G B is equals to, जो भी आपका आंसर है कमेंट करके बता दीजिए। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, कम से कम पांच छह बार आ चुका है। Which of the following represents one billion character? So one billion character होते हैं जीबी में। अब आते हैं हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर पे। ऑलरेडी मैं आपको बता चुकी हूँ, हार्डवेयर वो डिवाइसेस होती हैं जिसको हम टच कर सकते हैं, हार्ड डिवाइसेस होती हैं, और सॉफ्टवेयर वो डिवाइस होती है जिसको हम टच नहीं कर सकते, लेकिन यूज में यही आती है, हार्डवेयर के इंटरनल में ये काम करती हैं, ठीक है। ओके, ठीक है स्टूडेंट्स, सो इसके बाद अब जैसे ये जितने भी सॉफ्टवेयर्स हैं, व्हाट्सएप है, फेसबुक है, ये है, ये है, ये है, ये सब सॉफ्टवेयर्स हैं, ठीक है। और हार्डवेयर क्या है? हार्डवेयर ये सारी चीजें हैं जिसको आप लोग टच कर सकते हो। Next we have audio and video file format. ये जो है ना ब्लू में, ये आपको वीडियो फाइल फॉर्मेट है, इसमें से क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में, ठीक है। याद रख लीजिए, जैसे आपको पूछा जाएगा, देखो फाइल फॉर्मेट क्या होते हैं, ये बताते हैं हमें टाइप ऑफ फाइल क्या है। अब जैसे हम लोगों के सरनेम होते हैं, ठीक है, एस ई आर सरनेम होते हैं ना, तो सरनेम क्या करते हैं, सरनेम से हमें पता चलता है कि कौन किस कैटेगरी से है। जाति प्रजाति की वैसे बातें होनी नहीं चाहिए, लेकिन कहीं ना कहीं सरनेम से पता चल जाती हैं चीजें, है ना, हमारी आइडेंटिफिकेशन होती है हमारा सरनेम। तो वैसे ही कंप्यूटर में जो भी फाइल्स होती हैं उसमें भी एक सरनेम होता है जिसको कि फाइल फॉर्मेट या फिर एक्सटेंशन के नाम से जाना जाता है। अब जैसे किसी भी फाइल के आगे अगर डॉट I M G लिखा है, I am जी नहीं, किसी भी फाइल के आगे अगर डॉट करके जे पी जी लिखा है तो इसका मतलब है कि वो क्या है, वो इमेज की फाइल है। डॉट करके जे पी ई जी अगर लिखा है तो वो क्या है, वो भी इमेज फाइल है। सॉन्ग होते हैं डॉट एम पी थ्री, कहीं पर भी डॉट एम पी थ्री लिखा होगा तो इजीली समझ जाओगे कि ये क्या है, ये एक सॉन्ग है, ठीक है। Dot M P four, M P four होगा, इसका मतलब है कि ये एक वीडियो फाइल है, ठीक है। इसके अलावा dot P D F, P D F आप लोग बोलते हो ना, बार बार ग्रुप में मैसेज करते हो कि मैम आपके जो लेक्चर है इसकी पीडीएफ हमें भेजिए। क्या होता है पीडीएफ, पता है आप लोगों को? पीडीएफ की फुल फॉर्म बहुत बार एग्जाम में पूछ चुके हैं। तो जो जो भी ग्रुप में मुझसे पीडीएफ मांगते हैं वो सभी का रिप्लाई मुझे आना चाहिए कि पीडीएफ की फुल फॉर्म क्या होती है, तभी पीडीएफ मिलेगी, ठीक है।
पीडीएफ क्या होता है? ये एक टेक्स्ट फाइल होती है, ये तो मैंने बता दिया, लेकिन डॉट पी डी एफ, पी का मतलब, डी का मतलब, एफ का मतलब क्या होता है? जिस जिसका कमेंट आएगा सिर्फ उसी को ही इस यूनिट की और बाकी के रिमेनिंग यूनिट्स की पीडीएफ मिलेगी। ओके, सो एग्जाम में क्वेश्चन आता है, देखो ये सारे ऑडियो हैं, इसको बस पढ़ लीजिए। ज्यादातर जो पूछे जाते हैं वो है M P three, M P A, M four A, ठीक है, W A V, M three U, ये पूछे जाते हैं एग्जाम में, डब्ल्यू एम ए, ये बहुत बार पूछे गए हैं। और ये जितने भी हैं ये ब्लू कलर में ये वीडियो फाइल्स हैं, M P four, A V I, M O V, O G G, देखो डॉट ओ जी जी यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, ठीक है। इसको बहुत रेयरली यूज किया जाता है। एम ये है एम पी जी और वेब एम, ये सब वीडियो फाइल्स हैं। ओके, नेक्स्ट आ जाता है difference between LCD and LED. LCD दोनों ही तो टीवी है, फर्क क्या है? आप लोग भी अपने घर में एलसीडी या एलईडी यूज करते होंगे, क्या डिफरेंस है दोनों में? पहले तो इनकी फुल फॉर्म देख लेते हैं। एलसीडी मतलब liquid crystal display, Hindi medium के लिए भी चीजें सेम है। एलईडी का मतलब लाइट एमिटिंग डायोड, बाकी कुछ नहीं पढ़ने का, ठीक है, सिर्फ इतना याद रखिए, liquid crystal display, light emitting diode. अब जो एलसीडी होती है वो थोड़ी सी मोटी होती है, थोड़ी सी उसकी थिकनेस ज्यादा होती है, इसमें फंक्शंस थोड़े से कम होते हैं, इसका साइज थोड़ा सा स्मॉल होता है, इसमें हम लोग इंटरनेट और वाईफाई को बहुत इजीली कनेक्ट करके सब कुछ चीज़ों को एक्सेस नहीं कर सकते। लेकिन अगर हम लोग एलईडी की बात करें, ये बहुत ज़्यादा थिन होती है, इसकी लेयर बहुत पतली सी होती है एलईडी, ठीक है। इसमें हम लोग वाईफाई और इंटरनेट कर, कनेक्ट करके अपने मोबाइल फ़ोन की तरह यूट्यूब, ये वो सारी अमेजॉन प्राइम, कोई भी वेबसाइट ले लो, सब कुछ प्ले कर सकते हैं, ठीक है। बहुत जो स्मार्ट टीवीज होते हैं वो एलईडी होती हैं, ओके, महंगी भी होती हैं, फंक्शंस हैं तो महंगी भी होगी, दिखते सी बात है। तो ये आपको चीज़ें पता होनी चाहिए। स्मार्ट टीवी एलईडीज हैं। अगला आ जाता है कुछ इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म्स। देखिए फटाफट इन फुल फॉर्म्स को देखिए, एग्जाम में बहुत बार पूछी गई है। सबसे पहले हमने देखा CPU, central processing unit, ALU arithmetic logical unit, graphical user interface GUI, ये बहुत बार आई है, BIOS basic input output system, USB cable आप बोलते हो ना, हमें लैपटॉप कनेक्ट करना है या कुछ भी है, USB cable, so USB cables क्या होती हैं?
ये होती है जो आपके मोबाइल फ़ोन में एक अडेप्टर होते हैं ना, केबल होती है चार्जर वाली, उसको अगर अलग कर देते, सिर्फ तार तार रहने देते तो उसको यूएसबी केबल बोलते हैं। एस्काई भी बहुत बार एग्जाम में आया है, American standard code for information interchange. ROM हमने देख लिया। सीडी का देखो आंसर मैंने आपसे पूछा था, कॉम्पैक्ट डिस्क होता है। CGA colour graphics adapter, CSS cascading style sheets, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। DNS domain name system, DOS disk operating system, digital versatile disc, digital video disc, ज़्यादातर इसका डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क वाला ही करेक्ट आंसर है। ईपी रोम हमने अभी डिस्कस किया। एचटीएमएल जो भी वेब पेजेस होते हैं, वेबसाइट्स आप चलाते हो, उन वेबसाइट्स के डिजाइनिंग में जो लैंग्वेज यूज़ होती है वो एचटीएमएल होती है, और उसको और अच्छा डिज़ाइन देने के लिए उसके साथ सीएसएस को यूज़ किया जाता है, ठीक है। लैन क्या है? नेटवर्क का एक प्रकार है, लोकल एरिया नेटवर्क, आगे डिटेल में पढ़ेंगे। LED light emitting diode, MOOC हमने टीचिंग एप्टीट्यूड में भी पढ़ा है, मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्सेज। अब आते हैं इंटरनेट और इंट्रानेट में। सो, कल जैसे कम्युनिकेशन के केस में मैंने आप लोगों को बताया था ना, इंटरपर्सनल और इंट्रापर्सनल, क्या बताया था? जहां पर ए आ गया मतलब अपने आप से। आप लोगों ने, काफी स्टूडेंट्स ने वो वीडियो शायद अभी तक नहीं देखी है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। वैसे यहाँ पे इंट्रानेट होता है जो अपने लिए ही कंपनी ने एक नेटवर्क तैयार किया होता है, और इंटरनेट तो आपको पता ही है पूरे वर्ल्ड में यूज होता है, कहीं भी जाके इंटरनेट चला लीजिए। इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं, फुल फॉर्म्स याद रखिए सिर्फ एचटीटीपी और HTTPS। Hyper text transfer protocol, this is HTTP। IP address में आईपी का मतलब क्या होता है? इंटरनेट प्रोटोकॉल। इंटरनेट प्रोटोकॉल, जैसे हर एक पर्सन का आधार नंबर अलग होता है ना, आपके आधार नंबर से आपकी सारी चीजें लिंक हैं, आप कहीं भी जाओ आपके आधार नंबर से आपकी पूरी जानकारी निकाल ली जा सकती है, आपकी आइडेंटिफिकेशन है वो जो कि किसी से भी मैच नहीं करेगी कभी भी, है ना। वैसे ही आईपी एड्रेस हर एक कंप्यूटर जो इंटरनेट को यूज कर रहा है, आज के तो समय पे तो हर एक कंप्यूटर लैपटॉप इंटरनेट को यूज करता ही है, तो हर एक कंप्यूटर जो भी इंटरनेट को यूज कर रहा है, हर एक कंप्यूटर का एक यूनिक आईपी एड्रेस होता है जो कि उसको आइडेंटिफाई करने में मदद करता है, यूनिकली आइडेंटिफाई करने में मदद करता है। अब जैसे ऑनलाइन फ्रॉड्स होते हैं ना, तो ऑनलाइन फ्रॉड वालों को कैसे पकड़ा जाता है? उनके कंप्यूटर को स्कैन, उनके कनेक्शन को पूरे को चेक करके आईपी एड्रेस उनका ढूंढ कर स्कैन किया जाता है कि किस कंप्यूटर से, कहाँ से, कैसे ये फ्रॉड हुआ है, ठीक है। Email spam and filters, email क्या होता है? इलेक्ट्रॉनिक मेल होता है, आप सबने मेल किया होगा, ये उसके अंदर आता है। सोशल मीडिया, फेसबुक, ट्विटर, जहाँ पर लोग सोशली एक दूसरे से जुड़ते हैं, चीज़ें शेयर करते हैं। ई कॉमर्स क्या होता है? कोई भी वेबसाइट जहाँ से आप बिजनेस कर सकते हो, फ्लिपकार्ट, अमेजॉन, ग्लोबल ऑनलाइन, ये सब ई कॉमर्स एजुके, जैसे ग्लोबल ऑनलाइन है ये ई कॉमर्स नहीं है, ये एक एजुकेशनल वेबसाइट है। ई कॉमर्स होता है फेसबुक, सॉरी जैसे कि अमेजॉन, फ्लिपकार्ट और भी बहुत सारे हैं जो कि ऑनलाइन चीज़ों को बेचते हैं और सेल करते हैं।
वेबसाइट किसका कलेक्शन होता है? वेब पेजेस का। छोटे छोटे को वेब पेजेस पहले बनाए जाते हैं, फिर उन सब पेजेस को मिला दिया जाता है, उनको लिंक कर दिया जाता है आपस में, फिर एक पूरी वेबसाइट बनती है। Examples of web browsers, web browsers के एग्जाम्पल देखो ये सब है, मोजिला फायरफॉक्स, ओपेरा मिनी, ये सब है वेब ब्राउजर्स जो कि हमें इंटरनेट एक्सेस करने में मदद करते हैं। अब आप लोगों के पास गूगल क्रोम होता है फोन में, इंटरनेट कैसे चलाओगे अगर गूगल क्रोम ही नहीं होगा? नहीं चला पाओगे ना, अंदर कैसे जाओगे, गूगल तक ही नहीं पहुंचोगे अगर ये वेब ब्राउजर्स आपके पास नहीं है। इंट्रानेट मैंने बता दिया। अब आता है ईमेल। ई जहां पर भी टर्म नजर आएगी वो होती है इलेक्ट्रॉनिक मेल। कम्युनिकेशन के लिए मैसेज वगैरह शेयर करने के लिए ये आपको मदद करती है। इसमें आप कुछ भी अटैच कर सकते हो, इमेज, ऑडियो, वीडियो, बड़ी से बड़ी फाइल शेयर कर दी जा सकती है। ईमेल के कुछ टाइप्स होते हैं। टू में आता है उनका ईमेल एड्रेस जिसको हमने मेल भेजना है। सब्जेक्ट में आता है टॉपिक की मेल किससे रिलेटेड है। यहाँ चाहो तो डिस्क्रिप्शन या लेटर आप लिख सकते हो। कोई फोटो भेजनी है, कोई डॉक्यूमेंट भेजना है तो यहाँ पर जाकर आप क्लिक करके अपलोड कर सकते हो, जैसे व्हाट्सएप पे फोटो भेजते समय करते हो। सेंड पे क्लिक करके इसको भेज दिया, ठीक है। इसके अलावा दो चीजें हैं, सीसी और बीसीसी। एग्जाम में पूछा जाता है। सीसी का मतलब होता है कार्बन कॉपी और बीसीसी का मतलब होता है ब्लाइंड कार्बन कॉपी, ठीक है। Carbon copy and blind carbon copy. ये देखो, ये भी एक पीवाईक्यू में लेकर आई हूँ, BCC blind carbon copy. Blind का मतलब क्या होता है? अंधा। बीसीसी के अंदर जिन भी लोगों के नाम होते हैं उनमें एक दूसरे को नहीं पता चलता कि किस किस को मेल भेजा है। अब यहाँ पर दो नाम है, स्वामी और रमा, ठीक है। स्वामी को नहीं पता चल रहा कि एक्चुअल में और किसको ये मेल भेजा गया है, तो ब्लाइंड हो चुके हैं, ये अंधे हो चुके हैं, ठीक है। डिटेल में ऑलरेडी ये चीजें हैं। ईमेल के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस एक्सप्लेनेशन अगर नहीं देखी कमेंट कीजिए, लिंक मैं शेयर कर दूंगी। आगे आते हैं नेटवर्क के प्रकार, लैन, मैन और वैन। लैन का मतलब होता है लोकल एरिया, यहाँ पर होगा आगे, ठीक है। ये देखो लैन, मैन और WAN, local area network, wide area network, metropolitan area network. Local एक बिल्डिंग है, एक बिल्डिंग के अंदर ऑफिस है, यहीं पर सिर्फ सिर्फ इतनी ही सी ही रेंज इस नेटवर्क की होगी, अंदर की ही डिवाइसेस को ये कनेक्ट कर पाएगा, वो लोकल एरिया नेटवर्क। मेट्रोपॉलिटन एक सिटी को कनेक्ट करता है, जैसे लैन ने देखो क्या किया, ये देखते हैं यहाँ पर, ये एक बिल्डिंग है, इसमें हमने लैन से इसको कनेक्ट कर दिया, अंदर के कंप्यूटर्स को इस लैन से जोड़ दिया।
दूसरी बिल्डिंग है, इसमें भी हमने लैन जोड़ दी। तीसरी बिल्डिंग वालों ने अपने अंदर के कंप्यूटर्स के लिए लैन यूज कर ली। अब इन सब लैन को जब हम मिला देंगे तो क्या बन गया, एक बड़ा नेटवर्क बन गया। तो उसको मैन बोला जाता है। मैन का मतलब है मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। और वैसे ही अब जैसे एक मैन बना, वैसे दूसरा मैन, तीसरा मैन, चौथा मैन, इन सारे मैन को मिला करके जो एक बड़ा नेटवर्क बन गया उसको बोला जाता है वैन, यानी कि वाइड एरिया नेटवर्क। तो सबसे छोटा है लैन, उसके बाद आता है मैन, ठीक है, उसके बाद आता है मैन और सबसे बड़ा आता है वैन। मैन का एक एग्जाम्पल क्या है? मैन का एक एग्जाम्पल है जो आपकी सिटी में केबल ऑपरेटर होते हैं, वो पहले एक घर में केबल, ठीक है, वो क्या करते हैं, वो पहले आपके एक घर में केबल कनेक्शन करेंगे, दूसरे घर में करेंगे, तीसरे में करेंगे, ऐसे करते करते वो एक एरिया को कवर कर लेते हैं। फिर नेक्स्ट घर में ऐसे ऐसे करते करते वो दूसरे एरिया को कवर कर लेते हैं। फिर ये सबको मिलाकर अपनी एक पूरी सिटी का एक ही नेटवर्क बना देते हैं, तो वो बना देते हैं मैन, यानी कि मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। ये देखो, ये इसका एग्जाम्पल है। वैन होता है इंटरनेट वाइड एरिया नेटवर्क, पूरे वर्ल्ड में, पूरे इंडिया में कहीं पर भी जाकर आप इसको यूज कर लीजिए, ठीक है, सेम ही चीजें रहेंगी। सो ये है वाइड एरिया नेटवर्क। सो ये आईसीटी हमने कंप्लीट आज कवर कर लिया है। इसके अलावा स्टूडेंट्स एक और टॉपिक रहता है आईसीटी में जो कि है डिजिटल इनिशिएटिव्स। डिजिटल इनिशिएटिव्स में हमने स्वयं, स्वयं प्रभा, मूक को तो पढ़ लिया था। इसके अलावा और भी सारे हैं जो कि इस वीडियो में कवर कर पाना मुश्किल थे, तो फिर उसके लिए अगर वो वीडियो डिटेल में चाहिए जिसमें सिर्फ और सिर्फ डिजिटल इनिशिएटिव्स में 2022 और 23 के आपके लिए लेकर आऊँ, कमेंट कर दीजिए, तभी वो वीडियो मैं लेकर आऊँगी। Okay, so thank you so much for watching the session and I wish you all the very best.